हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, आज हम बनाने जा रहे हैं अपपम, जिसमें हमने सोजी, कनकी, कुर्मा और चावल का आटा मिक्स किया है दही में हमने इस बैटर को दही में भीगो कर मिक्स करके एक गंटे पहले तियार करके रखा है अब इसमें हमने मसाला मिक्स किया है जिसमें थोड़ी सी मेड्च, हल्दी, दाना, जीरा, पाउडर, नमक और थोड़ा सा चुटकी बर सोडा मिक्स किया है हमने थोड़ा सा तेल आदी चमच हमने मिक्स किया है अब हम इसमें वेजिटेबल्स मिक्स करेंगे जिसमें गाजर क्रश करके रखी है टॉमेटो, शिमला मेर्च, पता वो भी और यह सब हम मिक्स करके अपम के तवे पर चड़ा देंगे अब हम अपम के तवे को ग्रीज करके फिर बैटर डालेंगे चमच चमच भरके बैटर डालेंगे सब पर एकवली बैटर को हम थोड़ा थोड़ा करके भरेंगे ज़्यादा भरेंगे तो फिर बाहर आएगा बैटर को हम पाच मिनिट तक सेखेंगे बैटर को हम लो मीडियम गैस पर सेखेंगे पाच मिनिट बाद हम चेक करेंगे अगर बैटर सेख गया है तो एक एक करके पलट देंगे चमची से पलट ना है अब पाच मिनिट बाद देखेंगे कि अब हम चेक करेंगे कि हो गए है तो ले लेंगे गैस पर से अब हमारे अपम तयार है सब्सक्राइब करने के लिए आप जैसे चाहे सजा कर इसे टेस्ट करेंगे अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए